Today's GK programme में आपका स्वागत है। अब आज अभ्यास प्रश्न देखने के पहले एक ज़रूरी बात, कल के एपिसोड में प्रश्न संख्या सात में व्याख्या के स्तर पर संविधान के लागू होने की तिथि शब्द का जिक्र किया गया था। आज के सत्र में हम इस संदर्भ में चर्चा करना चाहते हैं ताकि आपको परीक्षा के लिहाज से कोई दुविधा ना हो। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संविधान को अंगीकृत और अधिनियमित करने का उल्लेख किया गया है। प्रस्तावना की आखिरी पंक्ति है, आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत यानी एडॉप्ट, अधिनियमित यानी इनैक्ट और आत्मार्पित यानी गिव टू our selves करते हैं। एक और अहम बात यह है कि हमारे संविधान के कुछ प्रावधान इस तिथि से लागू हो गए थे। शेष प्रावधान 26 जनवरी 1950 से लागू हुए, क्योंकि 26 जनवरी 1930 को भारत का पहला स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। डीडी बसु की किताब में भारत का संविधान, उनकी किताब का नाम है, इस बात का जिक्र किया गया है। यदि परीक्षा में दोनों विकल्प आ जाएं तो 26 जनवरी 1950 से ही संविधान के लागू होने को सही उत्तर माना जाएगा, क्योंकि संविधान पूरी तरह से इसी दिन लागू हुआ था। केवल कुछ प्रावधान 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को लागू कर दिए गए थे। अब चलिए अभ्यास प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं जो कल हमने आपसे पूछा था। अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? 27 अप्रैल, 28 अप्रैल, 29 अप्रैल या फिर 30 अप्रैल। International Dance Day यानी अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस 29 अप्रैल को मनाया जाता है। उन्नीस सौ बेरासी में अंतर्राष्ट्रीय थिएटर इंस्टीट्यूट की डांस कमेटी ने हर साल 29 अप्रैल को International Dance Day के रूप में मनाने की घोषणा की थी। मॉडर्न बैलेट के क्रिएटर जीन जॉर्ज नोवेर के जन्मदिवस के स्मृति में इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, 29 अप्रैल। आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। निम्नलिखित में से किसे साइक्लोन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? जादव पायेंग, मृत्युंजय महापात्रा, राजेंद्र सिंह या फिर के जे रमेश। सही उत्तर है मृत्युंजय महापात्रा। बीते दिनों IMD यानी इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर सहित उत्तरी हिंद महासागर के ऊपर बनने वाले एक सौ उनसठ उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के नामों की एक सूची जारी की है। इस लिस्ट में W M O E S C A P के सभी तेरह सदस्य देशों के लिए तेरह तेरह नाम शामिल हैं।
WMO ESCAP यानी ESCAP से तात्पर्य है World Meteorological Organization, United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific. इन सदस्य देशों में Bangladesh, Bharat, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi, Sri Lanka, Thailand, UAE और यमन शामिल हैं। भारत के हिस्से जो नाम आए हैं वे इस प्रकार हैं: गति, तेज, मुरासु, आग, व्योम, झार, प्रोबाहो, नीर, प्रभंजन, घूर्णी, अम्बुद, जलधि और वेगा। बात करें IMD के तो ये छः रीजनल स्पेशलाइज्ड मेटेरोलॉजिकल सेंटर्स और पाँच regional tropical cyclone warning centres में से एक है। ये सभी सेंटर्स दुनिया भर में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को लेकर परामर्श और इन चक्रवातों के नाम जारी करते हैं। मृत्युंजय महापात्रा वर्तमान में IMD chief हैं। मृत्युंजय महापात्रा को ही साइक्लोन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला सवाल देखते हैं, हाल ही में किसने the global report on internal displacement यानी ग्रिड 2020 नामक रिपोर्ट जारी की है? International Organisation for Migration, World Meteorological Organization, International Civil Aviation Organization या फिर इंटरनल डिस्प्लेसमेंट मॉनिटरिंग सेंटर। इसका सही उत्तर है option D, Internal Displacement Monitoring Centre. हाल ही में इंटरनल डिस्प्लेसमेंट मॉनिटरिंग सेंटर ने the global report on internal displacement यानी ग्रिड 2020 नामक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में दुनिया भर के देशों के लोगों द्वारा होने वाली विस्थापन की स्थिति का ब्यौरा दिया गया है। इसमें भारत की बात करें तो 2019 के दौरान भारत में लगभग 5 मिलियन लोगों ने आंतरिक विस्थापन यानी इंटरनल डिस्प्लेसमेंट्स किए हैं। वहीं वैश्विक स्तर पर लगभग 145 देशों में 2019 के दौरान लगभग 33.4 मिलियन लोगों को इंटरनल डिस्प्लेसमेंट का सामना करना पड़ा है। इस तरह के विस्थापन की अहम वजह संघर्ष यानी कन्फ्लिक्ट्स और आपदा यानी डिजास्टर्स को बताया गया है। भारत में इस आंतरिक विस्थापन का अहम कारण जोखिम के खतरे का तेजी से बढ़ना, अत्यधिक जनसंख्या और सामाजिक और आर्थिक वल्नरेबिलिटी को बताया गया है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से किसे संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है? T S Tirumurti, Piyush Srivastava, Jaideep Majumdar या फिर दीपक मित्तल। सही उत्तर है T S Tirumurti. उन्नीस बैच के Indian foreign service officer T S Tirumurti को संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है। वे इस पद पर सैयद अकबरुद्दीन की जगह लेंगे। T S Tirumurti फिलहाल विदेश मंत्रालय में सचिव के पद पर हैं। सरकार ने नम्रता एस कुमार को स्लोवेनिया में, जबकि जयदीप मजूमदार को ऑस्ट्रिया में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया है। वहीं दीपक मित्तल को कतर में और पीयूष श्रीवास्तव को बहरीन में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। तो इसका सही उत्तर है option A, T S Tirumurti.
अगला सवाल, किस राज्य सरकार ने दीनदयाल समितियों के गठन का निर्णय लिया है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र? ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है मध्य प्रदेश। हाल ही में मध्य प्रदेश की सरकार ने दीनदयाल समितियों के गठन का फैसला लिया है। इन समितियों का गठन ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायत स्तर पर और शहरी क्षेत्रों में वार्ड के स्तर पर किया जाएगा। पैनलों का नाम भारतीय जनसंघ के सह संस्थापक दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर रखा गया है। समितियों के गठन का मकसद कोरोना वायरस संकट से निपटने की दिशा में विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के लाभ तक लोगों की पहुँच सुनिश्चित करना है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय को दिए गए एक जवाब में कहा है कि इंटरनेट तक पहुँच का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है? लद्दाख, जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप या फिर अंडमान निकोबार द्वीप समूह। सही उत्तर है ऑप्शन बी, जम्मू कश्मीर। हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर ने सर्वोच्च न्यायालय से कहा कि इंटरनेट तक पहुँच का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। फोर मोबाइल सर्विस की मांग को लेकर दायर की गई एक याचिका के जवाब में ये बातें कही गई। गौरतलब है कि फाउंडेशन फॉर मीडिया प्रोफेशनल्स नाम की एक संस्था ने सर्वोच्च न्यायालय से कहा था कि जम्मू कश्मीर में हाई स्पीड इंटरनेट सेवा की कमी की वजह से कोरोना बीमारी के समय में मरीजों, डॉक्टरों और आम लोगों को काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, जम्मू कश्मीर। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विषय राज्य सूची के अंतर्गत नहीं आता है? मजदूर संघ, पुलिस, कृषि और सिंचाई या फिर व्यापार? सही उत्तर है ऑप्शन ए, मजदूर संघ। भारतीय संविधान में केंद्र और राज्य सरकारों के बीच विधायी अधिकारों को तीन हिस्सों में बांटा गया है। ये तीन सूचियाँ हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची में प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग, संचार और करेंसी जैसे राष्ट्रीय महत्व के विषय शामिल हैं। संघ सूची में वर्णित विषयों के बारे में कानून बनाने का अधिकार सिर्फ केंद्र सरकार को है। राज्य सूची में पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, कृषि और सिंचाई जैसे प्रांतीय और स्थानीय महत्व के विषय शामिल हैं। राज्य सूची में वर्णित विषयों के बारे में सिर्फ राज्य सरकार ही कानून बना सकती है, जबकि समवर्ती सूची में शिक्षा, वन, मजदूर संघ, विवाह, गोद लेना और उत्तराधिकार जैसे वे विषय हैं जो केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारों की साझे हित में आते हैं। समवर्ती सूची में शामिल विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकारों और केंद्र सरकार दोनों को ही है। लेकिन अगर केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच कानून को लेकर टकराव की स्थिति पनपे, तब केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होगा। इस तरह सही आंसर है ऑप्शन ए, मजदूर संघ।
अगला सवाल, भारतीय संविधान में हिंदी के अलावा अन्य कितनी भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया है? 19, 20, 21 या फिर 22? सही जवाब है ऑप्शन सी 21। भाषा के हिसाब से भारत दुनिया का संभवतः सबसे अधिक विविधता वाला देश है। कुल 22 भाषाओं को भारत में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में रखा गया है। इन भाषाओं को अनुसूचित भाषाएँ यानी Scheduled Languages कहा गया, जबकि अन्य गैर अनुसूचित भाषाओं यानी non-Scheduled Languages में शामिल हैं। अनुसूचित भाषाओं की सूची में जो भाषाएँ हैं वो हिंदी, असमिया, बांग्ला, बोडो, डोगरी, गुजराती, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। ये 22 भाषाएँ हैं। क्योंकि क्वेश्चन पूछ रहा है हिंदी के अलावा कितनी भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया है, तो टोटल 22 हैं, इसलिए ऑप्शन 21 सही होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। भारत में निम्नलिखित में से किसमें महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है? लोकसभा, विधानसभा, केंद्रीय मंत्रिमंडल या फिर पंचायती राज निकाय? सही जवाब है पंचायती राज निकाय। भारत की विधायिका में महिला प्रतिनिधियों का अनुपात बहुत कम है। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में भी महिलाओं का प्रतिनिधित्व बेहद कम है, जबकि मंत्रिमंडलों में भी पुरुषों का ही वर्चस्व है। निर्वाचित संस्थाओं में महिलाओं के लिए कानूनी रूप से एक उचित हिस्सा तय कर देने से राजनीति में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाया जा सकता है। भारत में पंचायती राज के अंतर्गत कुछ ऐसी ही व्यवस्था की गई है। स्थानीय सरकारों यानी पंचायतों और नगरपालिकाओं में एक तिहाई पद महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। तो इस प्रकार सही जवाब है ऑप्शन डी, पंचायती राज निकाय। अगला सवाल, भारत में क्षेत्रीय पार्टियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? द्रविड़ मुनेत्र कड़गम केरल, तृणमूल कांग्रेस पश्चिम बंगाल और मेघालय, बीजू जनता दल ओडिशा, लोक जनशक्ति पार्टी बिहार। सही जवाब है द्रविड़ मुनेत्र कड़गम केरल। राष्ट्रीय राजनीतिक दलों के अलावा अन्य ऐसे कई दल हैं जिन्हें प्रांतीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त है। इन प्रांतीय दलों को आमतौर पर क्षेत्रीय दल भी कहा जाता है। तृणमूल कांग्रेस का संबंध पश्चिम बंगाल के साथ साथ मेघालय से भी है। बीजू जनता दल ओडिशा की एक क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टी है, जबकि लोक जनशक्ति पार्टी बिहार की एक क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टी है। द्रविड़ मुनेत्र कड़गम की बात करें तो इस क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टी का संबंध तमिलनाडु के साथ साथ पुदुचेरी से है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है द्रविड़ मुनेत्र कड़गम केरल।
अगला सवाल, सत्ता के बंटवारे के स्वरूप और शासन के स्वरूप के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? मतलब फॉर्म्स ऑफ पावर शेयरिंग और फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट के बेस पर। सरकार के विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा संघीय सरकार, विभिन्न स्तर की सरकारों के बीच अधिकारों का बंटवारा गठबंधन सरकार, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता की साझेदारी सामुदायिक सरकार, दो या अधिक दलों के बीच सत्ता की साझेदारी अधिकारों का वितरण। सही आंसर है विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता की साझेदारी सामुदायिक सरकार। आधुनिक लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में सत्ता की साझेदारी के अनेक स्वरूप देखने को मिलते हैं। शासन के विभिन्न अंगों मसलन विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता का बंटवारा रहता है। इस वितरण में सरकार के सभी अंग एक ही स्तर पर रहकर अपनी अपनी शक्ति का उपयोग करते हैं। इसलिए पहला युग्म गलत है। पहला युग्म कह रहा है सरकार के विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा संघीय सरकार। सरकार के बीच विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा हो सकता है, जैसे पूरे देश के लिए एक सामान्य सरकार हो और फिर प्रांत और क्षेत्रीय स्तर पर अलग-अलग सरकार रहें। पूरे देश के लिए बनने वाली ऐसी सामान्य सरकार को अक्सर संघ अथवा केंद्र सरकार कहते हैं, लिहाजा यहाँ दूसरा युग्म भी गलत हो जाता है। सत्ता का बंटवारा विभिन्न सामाजिक समूहों यानी भाषाई और धार्मिक समूहों के बीच भी हो सकता है। इस व्यवस्था के आधार पर बनने वाली सरकार को सामुदायिक सरकार कहा जाता है। इस प्रकार की व्यवस्था वाला बेल्जियम एक अच्छा उदाहरण है, इसलिए तीसरा युग्म सही है। जबकि दो या दो से अधिक दलों द्वारा सत्ता की साझेदारी से बनने वाली सरकार को गठबंधन की सरकार कहते हैं, लिहाजा चौथा युग्म भी गलत है। अब बढ़ते हैं अभ्यास प्रश्न की तरफ। हाल ही में राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन यानी एनआईपी पर गठित एक टास्क फोर्स ने अंतिम रिपोर्ट वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को सौंपी है। इस टास्क फोर्स की अध्यक्षता किसने की? Atanu Chakraborty, राजीव कुमार, हर्षवर्धन श्रृंगला या फिर अजय भूषण पांडे। तो इस अभ्यास प्रश्न के जवाब के साथ और नए सवालों और उनके जवाब के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। इस अभ्यास प्रश्न का जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अगले एपिसोड में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखिए।